स्वागत है आपका Weekly Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न।
पचहत्तरवें एमी अवॉर्ड में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का खिताब किसने जीता? A the White Lotus, B Jury Duty, C Succession, D the Bear. Answer C Succession. Explanation. पचहत्तरवें एमी अवॉर्ड की घोषणा कर दी गई है। The beer और सक्सेशन प्रत्येक ने छह पुरस्कारों पर कब्जा किया। The beer को सर्वश्रेष्ठ कॉमेडी का खिताब दिया गया। रोड रेज ड्रामा बीफ ने सर्वश्रेष्ठ लिमिटेड एडिशन का अवार्ड अपने नाम किया। वहीं सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का अवार्ड सक्सेशन को दिया गया। ड्रामा सीरीज की कैटेगरी में कीरन कल्किन को सर्वश्रेष्ठ एक्टर का अवार्ड दिया गया। अगला प्रश्न, किसे सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड से सम्मानित किया गया? A Lionel Messi, B Kylian Mbappe, C Pep Guardiola, D Erling Haaland. Answer A Lionel Messi. Explanation. Argentina के सुपरस्टार लियोनेल मेसी को एक बार फिर सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है। उन्होंने इस रेस में एर्लिंग हालैंड और किलियन मबाप्पे जैसे खिलाड़ियों को पीछे छोड़ा। पिछले चार साल में ये तीसरी बार है जब मेसी को यह अवार्ड मिला है। स्पेन और बार्सिलोना की स्ट्राइकर एटाना बोनमती को सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न,
मकर संक्रांति, पोंगल, उत्तरायण और माघ बिहू त्योहारों का क्या महत्व है? ए. ग्रीष्म ऋतु का अंत, बी. मानसून की शुरुआत, सी. सर्दी की समाप्ति और लंबे दिनों की शुरुआत, डी. वसंत का उत्सव। आंसर सी. सर्दी की समाप्ति और लंबे दिनों की शुरुआत। एक्सप्लेनेशन। फसल के त्योहार मकर संक्रांति, पोंगल, उत्तरायण और माघ बिहू 15 जुलाई 2024 को देश के विभिन्न हिस्सों में मनाए गए। ये त्योहार सर्दियों के अंत और लंबे दिनों की शुरुआत का प्रतीक हैं। अगला प्रश्न।
विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक कहाँ हो रही है? A Tokyo, Japan, B Davos, Switzerland, C New York, US, D Paris, France. Answer B Davos, Switzerland. Explanation. विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक 15 जनवरी 2024 को स्विट्जरलैंड के दावोस में शुरू हो गई है। इस सम्मेलन का विषय पुनर्निर्माण ट्रस्ट है, जो नई प्रौद्योगिकियों द्वारा प्रस्तुत अवसरों की खोज और निर्णय लेने और वैश्विक साझेदारी पर उनके प्रभाव पर केंद्रित है। अगला प्रश्न।
प्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका प्रभा अत्रे किस घराने से थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? ए रामपुर घराना, बी ग्वालियर घराना, सी पटियाला घराना, डी किराना घराना। आंसर डी किराना घराना। एक्सप्लेनेशन। प्रख्यात शास्त्रीय गायिका और पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित प्रभा आत्रे का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। प्रभा आत्रे हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किराना घराने से जुड़ी थीं। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। साथ ही उन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण, राष्ट्रीय कालिदास पुरस्कार और टैगोर अकादमी रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था।
नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत में गरीबी दर में कितनी गिरावट दर्ज की गई है?
ए उनतीस प्रतिशत से लगभग ग्यारह प्रतिशत, बी बीस प्रतिशत से लगभग पंद्रह प्रतिशत, सी सत्ताईस प्रतिशत से लगभग नौ प्रतिशत, डी पच्चीस प्रतिशत से लगभग सत्रह प्रतिशत। आंसर ए उनतीस प्रतिशत से लगभग ग्यारह प्रतिशत। एक्सप्लेनेशन। नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत की गरीबी दर उनतीस प्रतिशत से घटकर लगभग ग्यारह प्रतिशत हो गई है। इस अवधि में भारत में लगभग 25 करोड़ लोगों ने खुद को गरीबी से बाहर निकाला है। वर्तमान में भारत में नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में बीवीआर सुब्रह्मण्यम कार्यरत है। अगला प्रश्न।
यूक्रेन पर वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? A USA, B Japan, C Switzerland, D France. Answer C Switzerland. Explanation. यूक्रेन पर एक वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के अनुरोध पर स्विट्जरलैंड में आयोजन किया जाएगा, जिसका उद्देश्य 2022 में यूक्रेन में रूस की घुसपैठ से उत्पन्न संघर्ष को हल करना है। गौरतलब है कि रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन में अपनी सेना भेजी थी, तब से दोनों देशों के बीच संघर्ष जारी है। अगला प्रश्न। ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग में दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत की रैंक क्या है? A two, B three, C four, D five. Answer C four. Explanation. हाल ही में ग्लोबल फायर पावर ने सैन्य क्षमता के आधार पर दुनिया के देशों की एक रैंकिंग जारी की है। दुनिया की सबसे ताकतवर सेनाओं में अमेरिका पहले, रूस दूसरे और चीन तीसरे स्थान पर है। इस रैंकिंग में भारत को चौथा स्थान दिया गया है। इस रैंकिंग में दुनिया के 145 देशों को शामिल किया गया है। पड़ोसी देश पाकिस्तान नौवें स्थान पर है। इस रैंकिंग में सैन्य क्षमता का आंकलन करने वाले 60 फैक्टर्स को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न। विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? ए रमेश बाबू प्रज्ञानंद, B Vidit Gujrathi, C Pentala Harikrishna, D Gukesh D. Answer A रमेश बाबू प्रज्ञानंद। Explanation. भारतीय युवा शतरंज खिलाड़ी रमेश बाबू प्रज्ञानंद ने नीदरलैंड में आयोजित टाटा स्टील मास्टर्स में विश्व शतरंज चैंपियन डिंग लिरेन को हरा दिया है। इस जीत के साथ प्रज्ञानंद विश्वनाथन आनंद के बाद मौजूदा चैंपियन को हराने वाले दूसरे भारतीय बन गए। वह लाइव रेटिंग के मामले में आनंद को पछाड़कर भारत के नए नंबर एक शतरंज खिलाड़ी भी बन गए हैं। अगला प्रश्न। असम राज्य के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया जाएगा? A Raghuram Rajan, B रंजन गोगोई, C Ratan Tata, D Amit Shah. Answer B रंजन गोगोई। Explanation. Assam के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा ने हाल ही में घोषणा की है कि पूर्व chief justice of India CJI और राज्यसभा सांसद रंजन गोगोई को असम वैभव पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। असम वैभव राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। सीजेआई रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पांच जजों की बेंच ने साल 2019 में अयोध्या राम मंदिर पर अहम निर्णय दिया था। भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी में किया जाएगा?
ए यमुना नदी, बी गंगा नदी, सी घाघरा नदी, डी सरयू नदी। आंसर डी सरयू नदी। एक्सप्लेनेशन भारत में पहली बार उत्तर प्रदेश के अयोध्या स्थित सरयू नदी में सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किया जाएगा। इस नाव सेवा के संचालन की रूपरेखा उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी यूपीएनईडीए द्वारा तैयार की गई है। अगला प्रश्न, महाराष्ट्र सरकार ने राज्य के पहले ग्रीन अमोनिया प्लांट के लिए किसके साथ समझौता किया है? A Inox Air Products, B Chambal Fertilizers and Chemicals Limited, C Tata Chemicals Limited, D Inox Air Products. Answer A Inox Air Products. Explanation Maharashtra सरकार ने पाँच लाख एमटीपीए की क्षमता के साथ राज्य के पहले ग्रीन अमोनिया प्लांट के लिए आइनॉक्स एयर प्रोडक्ट्स के साथ एक समझौता किया है। इस प्रोजेक्ट पर कुल तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च किए जाएंगे। इस प्लांट में ग्रीन लिक्विड अमोनिया का उत्पादन किया जाएगा। अगला प्रश्न,
शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन की बारहवीं महासभा का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ए काठमांडू, बी नई दिल्ली, C Dhaka, D Colombo. Answer B New Delhi. Explanation उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन की बारहवीं महासभा का उद्घाटन नई दिल्ली में किया। इस दो दिवसीय बारहवीं महासभा का उद्घाटन सत्रह जनवरी को किया गया। खम्बो लामा समागिन गोम्बोजोव के अनुरोध पर साल उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में विंग्स इंडिया 2024 कार्यक्रम कहाँ आयोजित हुआ? ए मुंबई हवाई अड्डे, बी सफदरजंग हवाई अड्डा नई दिल्ली, सी बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद, डी पालम हवाई अड्डा नई दिल्ली। आंसर सी बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद। एक्सप्लेनेशन केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने 18 जनवरी 2024 को हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर एशिया के सबसे बड़े विमानन एक्सपो विंग्स इंडिया 2024 का उद्घाटन किया। इस कार्यक्रम में 106 देशों के 1500 प्रतिनिधि और 5000 व्यापारिक आगंतुक शामिल हो रहे हैं जो एरोस्पेस इंजीनियर, एयरलाइंस, हवाई अड्डा एजेंसियों से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न, अयोध्या के राम मंदिर को समर्पित स्मारक डाक टिकटों की एक सीरीज किसने लॉन्च की? A Draupadi Murmu, B Narendra Modi, C Yogi Adityanath, D Amit Shah. Answer B Narendra Modi. Explanation प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर को समर्पित स्मारक डाक टिकटों की एक सीरीज और दुनिया भर के टिकटों वाली एक पुस्तक जारी की। छह अलग अलग डिजाइन के साथ ये टिकट श्री राम जन्मभूमि मंदिर के सार को दर्शाते हैं। गौरतलब है कि अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम 22 जनवरी को संपन्न होगा।
डॉक्टर बीआर अंबेडकर की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? A Uttar Pradesh, B Bihar, C Rajasthan, D Andhra Pradesh. Answer D Andhra Pradesh. Explanation Andhra Pradesh में मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी विजयवाड़ा के स्वराज मैदान में डॉक्टर बीआर अंबेडकर की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किया। इस प्रतिमा को सामाजिक न्याय की प्रतिमा का नाम दिया गया है और यह डॉक्टर बीआर अंबेडकर के योगदान को याद करने के लिए लगाई गई है। अगला प्रश्न।
महतारी वंदना योजना हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? A Assam, B Chhattisgarh, C Madhya Pradesh, D Bihar. Answer B Chhattisgarh. Explanation Chhattisgarh राज्य सरकार ने हाल ही में महतारी वंदना योजना 2024 के नाम से एक नई योजना शुरू की है। इसके तहत महिलाओं को हर महीने एक हज़ार रुपये, कुल बारह हज़ार रुपये की वार्षिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक को छत्तीसगढ़ का निवासी होना जरूरी है। ये योजना मध्य प्रदेश सरकार की लाडली बहना योजना से प्रेरित मानी जा रही है। अगला प्रश्न। ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण क्या है? ए. सीमा विवाद, बी. आर्थिक प्रतिस्पर्धा, सी. धार्मिक मतभेद, डी. सांस्कृतिक संघर्ष। आंसर ए. सीमा विवाद। एक्सप्लेनेशन ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण सीमा विवाद है। गौरतलब है कि दोनों देश 900 किलोमीटर की अस्थिर सीमा साझा करते हैं, जिसके एक तरफ पाकिस्तान का बलूचिस्तान प्रांत और दूसरी तरफ ईरान का सिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत है। दोनों देशों का बलूच क्षेत्र में आतंकवादियों से लड़ने का इतिहास रहा है। हालिया घटनाक्रम में ईरान ने पाकिस्तान पर ईरानी धरती पर हमलों के लिए जिम्मेदार सुन्नी आतंकवादी समूह जैश अल अदल को पनाह देने का आरोप लगाया। पाकिस्तान ने इसी तरह के दावों के साथ जवाबी कार्रवाई की और अपनी सीमाओं के भीतर बलूच अलगाववादियों के लिए ईरानी समर्थन की ओर इशारा किया। अगला प्रश्न। विकसित भारत संकल्प यात्रा का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ए. पर्यटन को बढ़ावा देना, बी. सांस्कृतिक उत्सवों का आयोजन करना, सी. जागरूकता पैदा करना और विकास एवं कल्याणकारी योजनाओं में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना, डी. राजनीतिक रैलियां आयोजित करने के लिए। Answer C. एक्सप्लेनेशन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 15 नवंबर को झारखंड के खूंटी से विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस यात्रा का उद्देश्य विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के बारे में नागरिकों के बीच जागरूकता पैदा करना और योजनाओं के शत प्रतिशत संतृप्ति के लिए जनभागीदारी की भावना में उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करना है। ये भारत सरकार की अब तक की सबसे बड़ी आउटरीच पहल है। ये पहल 25 जनवरी 2024 तक देश भर में 2.60 लाख ग्राम पंचायतों और 4000 से अधिक शहरी स्थानीय निकायों को कवर करेगी। अगला प्रश्न। फोर्ब्स की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? ए बहरीनी दीनार, बी कुवैती दीनार, C US dollar, D euro. Answer B Kuwaiti dinar. Explanation Forbes की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में कुवैती दीनार सबसे ताकतवर करेंसी है। बहरीन की करेंसी बहरीनी दीनार दूसरे और ओमान की करेंसी ओमानी रियाल तीसरे स्थान पर है। वहीं दुनिया की दूसरी सबसे अधिक कारोबार वाली मुद्रा यूरो लिस्ट में नौवें स्थान और यूएस डॉलर दसवें स्थान पर है। इस रिपोर्ट के अनुसार संयुक्त राष्ट्र वर्तमान में 180 मुद्राओं को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता देता है।
गणतंत्र दिवस समारोह के हिस्से के रूप में भारत पर्व 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा?
A India Gate Delhi, B Lal Qila Delhi, C Rajpath Delhi, D Firoz Shah Kotla Delhi. Answer B Lal Qila Delhi. Explanation. पर्यटन मंत्रालय 23 से 31 जनवरी तक दिल्ली के लाल किले के सामने लॉन और ज्ञानपथ पर गणतंत्र दिवस समारोह के हिस्से के रूप में वार्षिक कार्यक्रम भारत पर्व का आयोजन कर रहा है। अगला प्रश्न।
नए दिशानिर्देशों के अनुसार कोचिंग सेंटरों में नामांकन के लिए छात्रों की न्यूनतम आयु क्या है? ए चौदह वर्ष, बी पंद्रह वर्ष, सी सोलह वर्ष, डी सत्रह वर्ष। आंसर सी सोलह वर्ष। एक्सप्लेनेशन। शिक्षा मंत्रालय द्वारा घोषित नए दिशानिर्देशों के अनुसार कोई भी कोचिंग केंद्र स्नातक से कम योग्यता प्राप्त ट्यूटर्स को नियुक्त नहीं करेगा। अभिभावकों या छात्रों को कोचिंग केंद्र में नामांकन कराने के लिए भ्रामक वादे या रैंक अथवा अच्छे अंकी की गारंटी नहीं देगा। सोलह वर्ष से कम आयु के छात्र का नामांकन नहीं करेगा या छात्र का नामांकन माध्यमिक स्कूल परीक्षा के बाद ही किया जाना चाहिए। छात्रों से अत्यधिक फीस वसूली, तनाव के चलते आत्महत्या, आग और अन्य दुर्घटनाओं के कारण जान जाने की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए ये दिशानिर्देश जारी किए गए हैं। अगला प्रश्न।
पीएम नरेंद्र मोदी ने आठ अमृत परियोजनाओं की शुरुआत महाराष्ट्र के किस शहर में की? A Nashik, B Aurangabad, C Pune, D Solapur. Answer D Solapur. Explanation. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र के सोलापुर में लगभग 2000 करोड़ रुपए की एट अमृत कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन परियोजनाओं की आधारशिला रखी। उन्होंने कार्यक्रम के दौरान महाराष्ट्र में पीएम स्वनिधि के 10,000 लाभार्थियों को पहली और दूसरी किस्त के वितरण की भी शुरुआत की। अगला प्रश्न।
केंद्र सरकार ने केरल में कृत्रिम रीफ इकाइयों की स्थापना के लिए कितने करोड़ रुपये आवंटित किए हैं? ए एक सौ दो करोड़, बी दो सौ दो करोड़, सी तीन सौ दो crore, D चार सौ दो करोड़। आंसर सी तीन सौ दो करोड़। एक्सप्लेनेशन। केंद्रीय मंत्री परशोत्तम रूपाला ने केरल के विझिंजम में मछली पकड़ने वाले गांवों के तटों पर कृत्रिम रीफ आर्टिफिशियल रीफ इकाइयों की स्थापना के लिए तीन सौ दो करोड़ रुपये आवंटित किए जाने की घोषणा की है। ये योजना केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना पीएमएमएसवाई और राज्य मत्स्य पालन विभाग के तहत शुरू की गई है। इसे स्थायी मत्स्य पालन और आजीविका को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई है। अगला प्रश्न।
खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहा है? A Tamil Nadu, B Punjab, C Maharashtra, D Karnataka. Answer A Tamil Nadu. Explanation. Khelo India youth games K I Y G 2024 का छठा संस्करण 19 जनवरी 2024 को शुरू हुआ और 31 जनवरी 2024 को समाप्त होगा। इस वर्ष का के आई वाई जी तमिलनाडु राज्य के चार शहरों चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरै और त्रिची में आयोजित किया जा रहा है।
जाति जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन है? A Andhra Pradesh, B Madhya Pradesh, C Bihar, D Uttar Pradesh. Answer A Andhra Pradesh. Explanation Bihar के बाद आंध्र प्रदेश जातिगत जनगणना कराने वाला दूसरा राज्य बन गया है। सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री सी श्रीनिवास वेणुगोपाल कृष्ण ने बताया कि जनगणना का पहला चरण 19 जनवरी से 28 जनवरी तक 10 दिनों के लिए चलाया जाएगा। सरकार ने जनगणना को 15 फरवरी तक पूरी करने का लक्ष्य रखा है। अगला प्रश्न।
माय स्कूल माय प्राइड अभियान किस राज्य ने शुरू किया? A Assam, B Sikkim, C Himachal Pradesh, D Uttarakhand. Answer C Himachal Pradesh. Explanation Himachal Pradesh ने माय स्कूल माय प्राइड अभियान शुरू किया है, जो अपना विद्यालय कार्यक्रम का हिस्सा है, जिसका उद्देश्य सरकारी स्कूलों में शिक्षा में बदलाव लाना, समग्र छात्र विकास को बढ़ावा देना है। अगला प्रश्न।
19 जनवरी की सुबह जापानी अंतरिक्ष यान मून स्नाइपर चंद्रमा पर उतरा, जिससे जापान चंद्रमा की सतह तक पहुंचने वाला कौन सा देश बन गया? ए तीसरा, बी चौथा, सी पांचवा, डी छठा। आंसर सी पांचवा। एक्सप्लेनेशन जापान का अंतरिक्ष यान मून स्नाइपर चंद्रमा पर उतर गया है। इसके साथ ही जापान चांद पर सफलतापूर्वक स्पेसक्राफ्ट भेजने वाला पांचवा देश बन गया है। इससे पहले भारत, रूस, अमेरिका और चीन ही चांद पर पहुंचने में कामयाब हो सके हैं। मून स्नाइपर को जापान की JAXA, NASA और यूरोपियन एजेंसी ने मिलकर तैयार किया था। इसे पिछले साल सितंबर में जापान के तांगेशिमा स्पेस सेंटर के योशिनोबू कॉम्प्लेक्स से लॉन्च किया गया था। इस मिशन में 831 करोड़ रुपए से अधिक का खर्चा आया है। अगला प्रश्न, किसने भारत से परे देशों में यूपीआई का विस्तार करने के लिए एनपीसीआई इंटरनेशनल के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? A PhonePe, B Google Pay India, C Paytm, D Freecharge. Answer B Google Pay India. Explanation Google Pay India ने यूपीआई के वैश्विक विस्तार के लिए एनपीसीआई इंटरनेशनल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। International Payments Limited NIPL, National Payments Corporation of India NPCI की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। अगला प्रश्न।
प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 के लिए कितने बच्चों का चयन किया गया है? ए 24, बी 12, सी 21, डी 19। आंसर डी 19। एक्सप्लेनेशन प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 पीएमआरबीपी की घोषणा शुक्रवार 19 जनवरी को हुई। ये पुरस्कार असाधारण योग्यताओं और उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए बच्चों को दिया जाता है। इसमें देश के सभी क्षेत्रों से 19 बच्चों का चयन किया गया।
समुद्री अभ्यास अयोध्या भारत और किस देश की नौसेना के बीच आयोजित किया जाता है? A Thailand, B Vietnam, C France, D Japan. Answer A Thailand. Explanation हाल ही में भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नेवी के बीच पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास अयोध्या का आयोजन किया गया। ये भारत और थाईलैंड के बीच एक द्विपक्षीय अभ्यास है। इस नौसेना एक्सरसाइज में स्वदेश निर्मित भारतीय नौसेना के जहाज कुलिश और I N L C U छप्पन ने भाग लिया।
अगला प्रश्न, हाल ही में भारतीय नौसेना ने अपने किस जहाज को सेवामुक्त किया? A Khanderi, B Cheetah, C Vela, D Karanj. Answer B Cheetah. Explanation. हाल ही में भारतीय नौसेना के जहाज चीता, गुलदार और कुंभीर को चार दशकों की शानदार सेवा के बाद सेवामुक्त कर दिया गया है। डिकमीशनिंग कार्यक्रम पोर्ट ब्लेयर में आयोजित किया गया और तीन जहाज़ों के राष्ट्रीय ध्वज, नौसेना पताका और डिकमीशनिंग पेनेंस को आखिरी बार उतारा गया। चीता, गुलदार और कुंभीर को पोलैंड के डिनिया शिपयार्ड में तैयार किया गया था। इन जहाज़ों को क्रमशः उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पिचासी और उन्नीस सौ छियासी में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। अगला प्रश्न,
एनएएम शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण 19 जनवरी 2024 को युगांडा के कंपाला में शुरू हुआ? ए सत्रहवां, बी अठारहवां, सी उन्नीसवां, डी बीसवां। आंसर सी उन्नीसवां। एक्सप्लेनेशन। गुटनिरपेक्ष आंदोलन एनएएम का 19वां शिखर सम्मेलन 19 जनवरी 2024 को युगांडा के कंपाला में शुरू हुआ। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। साझा वैश्विक समृद्धि के लिए सहयोग को गहरा करना विषय के तहत दो दिवसीय शिखर सम्मेलन 120 से अधिक विकासशील देशों को एक साथ लाता है, जो इतिहास में एक महत्वपूर्ण क्षण का प्रतीक है। अगला प्रश्न, गुजरात में किस स्थान पर 800 ईसा पूर्व की मानव बस्ती के अवशेष पाए गए हैं? A Porbandar, B Surat, C Rajkot, D Vadnagar. Answer D Vadnagar. Explanation. Gujarat के वडनगर में करीब 2800 साल पुरानी मानव बस्ती के अवशेष मिले हैं। यह आईआईटी खड़गपुर, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला जेएनयू और डेक्कन कॉलेज द्वारा आयोजित किया गया था। साक्ष्य से पता चलता है कि मानव बस्ती उत्तर वैदिक, पूर्व बौद्ध महाजनपदों या कुलीनतंत्र गणराज्यों के समकालीन थी। गंभीर जलवायु परिवर्तन जैसे सूखा विभिन्न राज्यों के उत्थान और पतन में एक प्रमुख कारक थे। मध्य एशिया से बार बार होने वाले आक्रमण भी विभिन्न साम्राज्य के पतन का एक कारण थे। अगला प्रश्न,
हाल ही में भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य कहाँ बनाया जाएगा? A Delhi, B Lucknow, C Muzaffarnagar, D Kolkata. Answer C Muzaffarnagar. Explanation. Bharat का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में जनवरी 2024 के अंत तक बन जाएगा। यह अभ्यारण्य मुजफ्फरनगर जिले के पुरकाजी ब्लॉक के अंतर्गत तुगलकपुर कम्हेरा गांव में स्थित है। अभ्यारण्य को राष्ट्रीय गोकुल मिशन आरजीएम से मिले चौंसठ करोड़ रुपए के वित्त पोषण के साथ बनाया गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन हैं? A Dennis Francis, B Joe Biden, C Antonio Guterres, D Narendra Modi. Answer A Dennis Francis. Explanation. संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस 22 जनवरी 2024 को भारत की पाँच दिवसीय यात्रा पर नई दिल्ली पहुंचे। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि उनकी यात्रा भारत संयुक्त राष्ट्र संबंधों को मजबूत बनाने और भारत की प्राथमिकताओं तथा वैश्विक चुनौतियों के बारे में विचारों के आदान प्रदान का अवसर है।
अगला प्रश्न।
एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक किसने जीता? A Huang Yongzheng, B Ashwini Jadhav, C Man Singh, D Tyapkin Elia. Answer C Man Singh. Explanation. Bharat के मान सिंह ने हांगकांग में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में 2 घंटे 14 मिनट और 19 सेकंड के व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ समय के साथ स्वर्ण पदक जीत लिया। चौंतीस वर्षीय भारतीय मैराथन धावक ने चीन के हुआंग योंगझेंग को पैंसठ सेकंड के अंतर से हरा दिया। अगला प्रश्न।
प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना निम्न में से किससे संबंधित है? ए. सूरजमुखी की खेती से, बी. रूफटॉप सोलर पैनल से, सी. ग्रामीण आवास से, डी. बाल स्वास्थ्य से। Answer B. Rooftop solar panel से। एक्सप्लेनेशन। हाल ही में पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना को लॉन्च किया। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसके तहत एक करोड़ से ज़्यादा घरों पर रूफटॉप सोलर पैनल लगाए जाएंगे, जिसकी मदद से लोगों को ऊर्जा का एक स्वच्छ साधन मिलेगा। प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई इस योजना का उद्देश्य गरीब और मध्यम वर्ग के व्यक्तियों को रूफटॉप सोलर प्रोग्राम के तहत शामिल करना है। साथ ही इसका उद्देश्य ऊर्जा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता लाना है। अगला प्रश्न। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 संस्थागत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया? ए. केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, बी. केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, C. National coast guard, D. साठ parachute field hospital UP. Answer D. साठ parachute field hospital UP. Explanation. Uttar Pradesh के साठ पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल को आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए साल 2024 के सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए चुना गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में इसकी घोषणा की। इस पुरस्कार के तहत संस्थागत श्रेणी में विजेता संस्था को इक्यावन लाख रुपये नकद और एक प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। वहीं व्यक्ति के मामले में पाँच लाख रुपये नकद और एक प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न।
बैडमिंटन में हाल ही में इंडिया ओपन 2024 महिला एकल टाइटल किसने जीता? A Tai Tzu Ying, B Ankita Raina, C PV Sindhu, D Chen Yufei. Answer A Tai Tzu Ying. Explanation. चीनी ताइपे की दिग्गज बैडमिंटन खिलाड़ी ताई तजू यंग ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए इंडिया ओपन 2024 महिला एकल का खिताब जीत लिया। ताई तजू यंग ने फाइनल में चीन की चेन यूफेई को मात दी। इंडिया ओपन 2024 का फाइनल नई दिल्ली के के डी जाधव इंडो हॉल में खेला गया।
कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। वे किस राज्य से थे? A Punjab, B Bihar, C Uttar Pradesh, D Madhya Pradesh. Answer B Bihar. Explanation. Bihar राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर, जिन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया जा रहा है, बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने भूमि सुधार, शिक्षा और गरीबी उन्मूलन के लिए अभूतपूर्व पहल लागू की। उन्हें जमींदारी प्रथा को खत्म करने, लड़कियों के लिए मुफ्त शिक्षा शुरू करने और सकारात्मक कार्रवाई नीतियों के माध्यम से सामाजिक समानता को बढ़ावा देने के लिए प्रसिद्ध रूप से याद किया जाता है। अगला प्रश्न।
पराक्रम दिवस का क्या महत्व है? ए यह नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन है, बी यह महात्मा गांधी की पुण्यतिथि है, सी यह महाराणा प्रताप का जन्मदिन है, डी ये भगत सिंह का जन्मदिन है। आंसर ए यह नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन है। एक्सप्लेनेशन 23 जनवरी 2024 को भारत ने देश के स्वतंत्रता संग्राम में सबसे प्रमुख शख्सियतों में से एक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती मनाई। बोस की अदम्य भावना और भारत की स्वतंत्रता में उनके अमूल्य योगदान का सम्मान करने के लिए इस दिन को पराक्रम दिवस या साहस दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न, अखिल भारतीय अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन किसने किया? A Rajnath Singh, B Amit Shah, C Jagdeep Dhankhar, D S Jaishankar. Answer C Jagdeep Dhankhar. Explanation उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भारत के गणतंत्र के पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में अखिल भारतीय अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन किया। एक साल तक चलने वाले इस अभियान की शुरुआत डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर से हुई। यह अभियान न्याय विभाग, विधि एवं न्याय मंत्रालय द्वारा चलाया जा रहा है। इसके साथ ही कानूनी सलाह के लिए एक एकीकृत कानूनी इंटरफेस प्रदान करने हेतु न्याय सेतु का भी शुभारंभ किया गया। अगला प्रश्न,
कॉपर की खोज और खनन परियोजनाओं के लिए भारतीय प्रतिनिधिमंडल किस देश की यात्रा पर जाएगा? A Chile, B Argentina, C Kenya, D Zambia. Answer D Zambia. Explanation Khan मंत्रालय ने अफ्रीकी देश में संभावित कॉपर की खोज और खनन परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए अफ्रीकी देश जाम्बिया में एक भारतीय उद्योग प्रतिनिधिमंडल भेजने का निर्णय लिया है। दक्षिण अमेरिकी देश चिली दुनिया में शीर्ष तांबा उत्पादक देश है। अगला प्रश्न।
उत्तर प्रदेश सरकार किसे उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से सम्मानित करेगी? A Arun Yogiraj, B doctor Ritu Karidhal Srivastava, C Naveen Tiwari, D B और सी दोनों। आंसर डी बी और सी दोनों। एक्सप्लेनेशन उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर चंद्रयान मिशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली प्रख्यात वैज्ञानिक डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव और कानपुर के जाने माने उद्यमी नवीन तिवारी को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से सम्मानित करेगी।